ये फ्रिज काफ़ी देर से रन कर रहा है, लेकिन इसमें cooling जो होता है वो हमें देखने को नहीं मिल पा रहा है। कारण ये है इसमें कि इसका जो कंप्रेसर होता है वो हमारा रन कर ही नहीं रहा है, वो प्रॉपर तरीके से चल ही नहीं पा रहा है, इसमें पावर आ ही नहीं रहा है। क्यों पावर नहीं आ रहा है, आइए उसको जानते हैं। उससे पहले हम लोग समझ लेते हैं कि इसमें टेम्परेचर वगैरह सही तरीके से एडजस्ट किया हुआ है या नहीं है। तो मैंने सारा चीज़ यहाँ पे चेक कर लिया, तो ये सही ढंग से काम कर रहा था, इसमें कोई तरह का इशू नहीं है। प्लस इसका जो फ़ैन मोटर होता है, जो हवा का फ्लो रहता है, वो भी हमें देखने को अच्छा तरीके से मिल पा रहा है। मतलब इसका जो फ़ैन मोटर है वो बढ़िया तरीके से हम काम कर रहा है, कोई तरह का इशू इसमें नहीं है जी। क्योंकि ज़्यादातर ये होता है कि डबल डोर के refrigerator में मोटर वगैरह ख़राब होता है, फ़ैन मोटर नहीं चलता, जिसकी वजह से cooling देखने को नहीं मिल पाता है। लेकिन यहाँ पर वो चीज़ नहीं है। यहाँ पर मैंने डायरेक्ट कंप्रेसर के पास आया और कंप्रेसर के पास यहाँ पर चेक कर रहा हूँ कि ये जो कंप्रेसर है वो रन ही नहीं कर रहा है, वो चल ही नहीं रहा है। कारण क्या है इसमें, वो ध्यान से समझिएगा यहाँ पर आप। कारण ये है कि इस कंप्रेसर के पास पावर आ ही नहीं रहा है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे चेक करने के लिए कि इसका लाइन को ऑफ करेंगे और समझेंगे क्या इशू है। तो समझने के लिए मैंने क्या किया कि इसका जो मेन जो स्क्रू रहता है जहाँ पर पीसीबी बोर्ड है, उसको मैंने ओपन करने के लिए सोचा, क्योंकि ओपन करने के बाद ही पीसीबी का कंडीशन समझ में आ पाएगा। दो स्क्रू था राइट में यहाँ पे और उस तरफ में लेफ्ट में, ठीक है। स्क्रू हम लोग ओपन कर लिए। ये गोदरेज का refrigerator है, डबल डोर का, कंपनी कोई सा भी हो सकता है, वो मैटर नहीं करता है, ठीक है। तो डायरेक्टली इसको मैंने सामने की तरफ टाना तो ईजिली तरीके से ये बाहर आ चुका है। ये बाहर आने के बाद मैंने यहाँ पे नोटिस किया कि इसका जो पीसीबी है वो पीसीबी में ही फॉल्ट है। इसका जो पावर होता है मेनली, जो मैंने कंप्रेसर के पास चेक किया एम्पेयर मीटर के पास से, तो इसमें पावर आ ही नहीं रहा है। तो पावर नहीं आने का कारण मैंने ये ध्यान दिया कि इसका जो पीसीबी है, पीसीबी से ही वोल्ट नहीं बाईपास कर रहा, मतलब यहाँ से निकल ही नहीं पा रहा है जो ये कंप्रेसर के पास आ पाए। तो यहाँ पे इस मशीन में ये फॉल्ट था, जो ये पीसीबी है इसमें प्रॉब्लम आया, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि हमारा कंप्रेसर के पास पावर नहीं आ पा रहा है। क्योंकि पावर अगर नहीं आएगा तो कंप्रेसर हमारा नहीं रन करेगा ही नहीं। तो सारा चीज़ मैंने यहाँ पर अच्छे तरीके से चेक कर लिया प्रॉपर तरीके से कि इसमें प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं है। तो कंफर्म मैंने समझ लिया कि इसका पीसीबी का फॉल्ट है, लेकिन यहाँ पर कंफर्म नहीं हो पाया। अभी कंफर्म करने के लिए मैंने दूसरा पीसीबी को भी मैं लगाऊंगा। अगले दिन होने के बाद मैं पीसीबी को यहाँ पर सेट कर दिया हूँ और लाइन दिया हूँ और देख रहा हूँ कि कंप्रेसर चल रहा है या नहीं चल रहा है, वो चेक करेंगे हम लोग, ध्यान से सुनेंगे। तो फ्रेंड्स फॉल्ट जिसमें बस यही था कि इसका जो कंप्रेसर है वो चल नहीं रहा था, बाकी का पार्ट्स अच्छे तरीके से काम कर रहा था। उसके बाद मैंने यहाँ पे चेक किया डिस्चार्ज पाइपिंग है वो हीट वगैरह कर रहे हैं नहीं कर रहे, तो हाँ हीट वगैरह आ चुका है यहाँ पे प्रॉपर तरीके से, हीट सिंक जिस तरह से होना चाहिए सारा चीज़ यहाँ पर मैंने चेक कर लिया कंप्रेसर के पास से। अब मेरा दूसरा जो चेक करने का जगह था वो था हमारा ये फ़ैन मोटर के पास cooling. तो ऊपर वाले डोर को मैंने ओपन किया और यहाँ पर मैंने चेक किया कि हाँ इसमें cooling वगैरह आ रहा ही नहीं आ रहा है, ठंडा हवा। तो भाई यहाँ पे ठंडा हवा मैंने चेक किया तो हाँ प्रॉपर तरीके से आ रहा है। प्लस इसका जो नीचे वाला पॉइंट था वहाँ पर भी मैंने चेक किया तो हाँ हल्का हल्का महसूस हुआ कुछ देर चलाने के बाद कि हाँ इसमें cooling आना शुरू हो गया। क्योंकि नीचे का डोर में होता ही है कि वो थोड़ा धीमा धीमा cooling आता है और ऊपर में मेनली सबसे ज़्यादा cooling मिलता है। तो प्रॉपर तरीके से मैंने सारा चीज़ चेक कर लिया, उसके बाद टेम्परेचर वगैरह को एडजस्ट कर दिया, हाई मैक्स से थोड़ा सा कम पे रखा, मतलब नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा। टेम्परेचर वगैरह सारा चीज़ मैंने सेट कर लिया। उसके बाद दोबारा देख लिया कि हाँ cooling सही से कर रहा है नहीं कर रहा, तो भाई प्रॉपर यहाँ पर cooling आ रहा है। मेनली ये जो प्रॉब्लम था इसमें वो पीसीबी का प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से हमारा जो कंप्रेसर था वहाँ पर पावर आ ही नहीं रहा था। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपका कंप्रेसर नहीं चलता है तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, पीसीबी का प्रॉब्लम भी हो सकता है, पीसीबी चेंज करके ज़रूर देखें। उम्मीद करते हैं वीडियो को पसंद आएगा और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।